अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about pros and cons of Overseas one. इससे पहले मैंने तीन वीडियोस पहले बनाई थी, Harmony Park block, Overseas District two, pros and cons etcetera. तो अभी ये आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ओवरसीज़ वन के pros and cons. Overseas one के पहले बात करते हैं प्रोज से। ओवरसीज़ वन का सबसे बड़ा प्रो ये है कि Overseas one block totally mostly तकरीबन 70-80% डेवलप ब्लॉक है, तो कोई भी इंडिविजुअल इसमें प्लॉट बाय करता है तो वो ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकता है। डेफिनेटली ये प्लॉट रीसेल में अवेलेबल है, फ्रेश बुकिंग अवेलेबल नहीं है, तो जो भी इंडिविजुअल ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट कंस्ट्रक्शन कर सकता है, यानी पोजेशनेबल प्लॉट ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट मिलता है, तो ये पाकिस्तान में बड़ा रेयर होता है, बहुत कम होता है। यानी इस्लामाबाद, रावलपिंडी में कहीं भी अच्छी सोसाइटी में अगर प्लॉट लें तो आपको डेवलप प्लॉट कैश पे मिलता है। फॉर एग्जांपल आप बहरिया की बात कर लें, डीएचए की बात कर लें, गुलबर्ग की बात कर लें, किसी जगह पे भी लेट से दस मरला का प्लॉट है तो आपको अस्सी लाख, नब्बे लाख, सत्तर लाख, पचहत्तर लाख एक वैल्यू कैश में पे करनी पड़ेगी, तब आप प्लॉट एक्वायर कर सकते हैं। उसके अलावा उसका कोई ऑप्शन नहीं होता, इंस्टॉलमेंट के दौरान आपको प्लॉट नहीं मिलता। तो ये इसका सबसे बड़ा प्रो है कि मोस्टली प्लॉट जो है सेवेंटी एटी परसेंट रकबा जो है वो डेवलप्ड है, तो ओवरसीज़ वन का ये प्रो बन जाता है। जो लोग लेट से कैश पे प्लॉट लेते हैं और उस पर कंस्ट्रक्शन करते हैं, तो जो बजट उन्होंने कंस्ट्रक्शन में एडजस्ट करना होता है, डेफिनेटली कोई प्लॉट आपको during instalment with some profit मिल रहा हो तो आपके लिए ज़्यादा फीजिबल होता है कंस्ट्रक्शन करना कि जो पैसे आपने लमसम प्लॉट की परचेजिंग में डालने थे वो आप कंस्ट्रक्शन पे लगा सकते हैं, ग्रे स्ट्रक्चर खड़ा कर सकते हैं घर पे, तो आपको इस बात का काफ़ी बड़ा एडवांटेज है। ओवरसीज़ वन का दूसरा जो प्रो ये है कि ओवरसीज़ वन जो है उसकी लोकेशन फिफ्टी फिफ्टी है, एक प्रो भी है और एक कॉन भी है। फिफ्टी फिफ्टी इन सेंस है कि इस तरह के अभी मोटरवे की एग्जैक्ट इंटरचेंज की लोकेशन आउट नहीं हुई। अगर मोटरवे की इंटरचेंज लोकेशन आउट होती है तो एक साइड पे इसके चार सौ फुट रोड है और एक साइड पे इसके एक सौ अस्सी फुट का रोड है, जिसका नाम है आर वन, जिसके अक्सर आप वीडियोस भी देखते रहते हैं। तो आर वन रोड के साइड पे और फोर हंड्रेड फीट रोड के साइड पे मेन बुलेवर्ड से एक्सेस मिलना, बेसिकली एक सैंडविच डिस्ट्रिक्ट कह लें कि एक तरफ प्राइम है, एक तरफ ओवरसीज़ टू है, सेंटर में ओवरसीज़ वन है, तो ये एक सैंडविच डिस्ट्रिक्ट बनता है। तो इसका ये कौन इस तरह से बन जाता है कि इसके फोर हंड्रेड फीट रोड पे जो मेन ज़ाहिर सी बात एक्सेस होगी वहाँ पे, तो वहाँ मेन कमर्शियल्स भी आएंगे और वन एटी फीट रोड पे भी मेन कमर्शियल्स भी आएंगे। प्रो ये है कि जो 180 फीट रोड है उसमें कमर्शियल ज़्यादा हाई राइज नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा कमर्शियल जो है वो ग्राउंड प्लस एट या ग्राउंड प्लस नाइन के हैं। सबसे बड़ी एग्जांपल उसकी ब्लॉक डी के सामने बनने वाले हार्मनी रेजिडेंस अपार्टमेंट्स, और सबसे बड़ी दूसरी बड़ी एग्जांपल ब्लॉक सी के सामने बनने वाले लेक व्यू अपार्टमेंट्स, ये इसके प्रो में आते हैं। सी ब्लॉक थोड़ा सा उसका होगा क्योंकि सी ब्लॉक की एक साइड पर है हाई राइज अपार्टमेंट्स, यानी कि जो बैक साइड पे हैं वो ग्राउंड प्लस टेन या ग्राउंड प्लस ट्वेल्व के बनेंगे, और एक साइड पे ग्राउंड प्लस लेक व्यू अपार्टमेंट जो दस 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 कनाल के प्लॉट्स हैं वो बनेंगे। अब कौन की अगर बात करें तो कौन इसकी यही लोकेशन आ जाती है कि इसकी ओवरसीज़ वन में वैसे कोई बड़ा कौन नहीं है कि ओवरसीज़ वन में कहिए यार कि इसमें ये बुराई है। ओवरसीज़ वन का वाहिद कौन जो आता है उसकी सैंडविच लोकेशन कि आप अगर स्मार्ट सिटी में चक्री रोड वाली साइड से एंटर होते हैं तो ओवरसीज़ वन जो है पूरा प्राइम एक साइड से क्रॉस करने के बाद आपको फिर जाके ओवरसीज़ वन में एंट्रेंस मिलती है। अगर आप मोटरवे वाली साइड से हैं तो ओवरसीज़ टू पूरा क्रॉस करने के बाद आपको सेंटर में इसकी लोकेशन मिलती है। तो सैंडविच लोकेशन है एक तरफ प्राइम, एक तरफ टू और सेंटर में ओवरसीज़ वन। तो ये होगी ओवरसीज़ वन के जी कौन की बात। अब जी ओवरसीज़ वन के आ, सबसे बड़ा जो development का प्रॉस्पेक्ट है कि ओवरसीज़ वन में अभी दिसंबर से पोजेशन स्टार्ट हो जाएगा, ये प्रो ही काउंट होता है, दिसंबर से पोजेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे comparison to other blocks property के रेट्स ज़्यादा ऊपर जाएंगे, जल्दी ऊपर जाएंगे। क्यों जाएंगे? क्योंकि जिस जगह पे ज़ाहिर सी बात है कंस्ट्रक्शन होती है उस जगह प्लॉट्स की वैल्यू में डिमांड में इजाफा होता है। डिमांड में इजाफा से मुराद है कि वहाँ पे लेट्स एक प्लॉट बिक रहा है दस मरले का आजकल पाँच, साढ़े पाँच लाख, छः लाख प्रॉफिट पे, तो उसकी डिमांड फिर ज़्यादा हो जाएगी, तो वही प्लॉट फिर दस लाख, आठ लाख, नौ लाख, ग्यारह लाख प्रॉफिट पे बिकने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि छोटे ब्लॉक्स हैं। जैसे आप ब्लॉक ए की बात करें five lanes five streets, block B की बात करें four lanes four street, C block थोड़ा बड़ा ब्लॉक है, डी ब्लॉक आगे पूरा ऑलरेडी सोल्ड आउट है। तो ओवरसीज़ वन में जिन जिन ब्लॉक्स का पोजीशन आएगा तो उनमें उनके जो भी मेंबर्स जिन्होंने प्लॉट खरीदे हुए हैं दो हज़ार अठारह में, जब स्मार्ट सिटी कोई नहीं जानता था, अभी तो स्मार्ट सिटी कितनी मार्केटिंग होती है यूट्यूब पे हर जगह मार्केटिंग हम देखते हैं, तो अब तो स्मार्ट सिटी का नाम है, पहले कोई नहीं जानता था। उन लोगों ने अगर तब इन्वेस्ट किया तो उसका रिटर्न उनको ये मिलेगा, एक तो उनके पास ऑप्शन आ जाएगा चाहें तो ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। सेकंड उनके पास ऑप्शन जो आ जाएगा वो ये आ जाएगा कि वो चाहें तो अपने प्लॉट को जब चाहें बेचें, जब भी चाहें बेचें, तो उनके प्लॉट पे अच्छा रिटर्न आएगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट आएगा। क्यों? क्योंकि एक ही ब्लॉक है, एक ही डिस्ट्रिक्ट है जो स्मार्ट सिटी में इस वक्त सही प्रॉपरली पोजेशनेबल हो रहा है, जिसमें स्कूल भी है, जिसमें मस्जिद भी है, जिसमें शॉपिंग सेंटर्स भी बन रहे हैं और जिसमें बाकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्सेसिबल हैं। तो ओवरसीज़ वन का ये एडवांटेज बन जाता है कि इसमें इन्वेस्टर्स जिन्होंने बतौर प्योरली इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट किया था, दो साल की इंस्टॉलमेंट दी है, लेट से किसी ने दस मरले का प्लॉट खरीदा था, लेट से जी thirty three point five lakh का, तैंतीस लाख पचास हज़ार का, और उसने उसका फिफ्टी परसेंट पे किया है अठारह लाख। अब उसको आज प्रॉफिट आ रहा है छः लाख, लेट से जी उसको पोजीशन के बाद प्रॉफिट आता है दस लाख, तो दस लाख अगर उसको प्रॉफिट आ रहा है तो उसने जितनी अमाउंट इन्वेस्ट की थी उस इन्वेस्टमेंट में उसका रिटर्न क्या आ रहा है, ये देखने वाली बात है। लेट से जी दस lakh multiply by hundred divide by अठारह लाख पे किया है तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हार्ड तकरीबन sixty percent sixty five percent बनता है। ये बनता है जी दो साल का, डिवाइड बाय अगर टू करें तो आपका तकरीबन साल का तीस से बत्तीस परसेंट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बनता है। मेरे ख्याल है सौ के ऊपर अगर आपको बत्तीस रुपये आ रहे हैं या लाख के ऊपर आप बत्तीस हज़ार कमा रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल किसी लिहाज से ये बुरी इन्वेस्टमेंट थी उन लोगों के लिए जिन्होंने इसे बतौरली purely investment point of view लिया और उनके अब रिटर्न आपके सामने है। सेकंड, जिन लोगों ने इसको लिया था बतौर एंड यूज़र और वो यहाँ पे अपने प्लॉट्स पे कंस्ट्रक्शन करे घर बना के रहना चाहते थे, उनके लिए ऑप्शन क्या है कि उनको ओवरसीज़ वन में ही प्लॉट्स इंस्टॉलमेंट के दौरान ही, दो साल की इंस्टॉलमेंट या डेढ़ साल की इंस्टॉलमेंट गुजरी हैं, डेढ़ साल या साल की रहती हैं, इंस्टॉलमेंट्स के दौरान अगर उनको कब्जा मिल जाता है तो जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी कि जो पैसे उन्होंने किसी भी जगह सोसाइटी में ख़रीद के कैश में डालने थे प्लॉट में, प्लॉट ख़रीदने के लिए, वही पैसे आप इंस्टॉलमेंट में डाल के आप प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं, तो ये उनकी फिजिबिलिटी मिलती है। ये थी बेसिकली ओवरसीज़ वन के। ओवरसीज़ वन के ज़्यादा प्रो ही हैं, प्रोज ही हैं, कौन उसके ज़्यादा है नहीं, तो मैं इसलिए एक्सप्लेन नहीं कर सका। एक्सेप्ट फ्यू ब्लॉक्स, कुछ ब्लॉक्स ऐसे हैं जिनके कौन बनते हैं वो मेरे लिए कौन है, मैं उसे आई राइज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखता हूँ तो मैं उसको बुरा नेगेटिव काउंट करता हूँ। वैसे हो बहुत सारे लोगों ने, जैसे मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी ओवरसीज़ टू की, तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि जी उनके लिए कौन नहीं है, ये हाई राइज का फेसिंग होना, प्राइवेसी के इश्यूज होना, उनके लिए कौन नहीं है। पाकिस्तान में एक सर्टन बेल्ट है जिनके लोगों के लिए कौन हो सकता है, जिनके लिए कौन नहीं है। फॉर एग्जांपल आप पंजाब के बंदे को कन्विंस करके दिखाएं कि वो एक कमर्शियल फेसिंग के सामने अपार्टमेंट घर ले ले या आ, कोई भी प्लॉट ले ले, नहीं लेगा। मस्जिद के सामने बहुत कम, स्कूल के सामने बहुत कम, कब्रिस्तान के सामने बहुत कम। पंजाब की बंद, पंजाब, के पी के, बलोचिस्तान, ये जो तीन सूबों के हमारे लोग हैं, इनकी प्रेफरेंस होती है ज़मीन अपनी छत अपनी, यानी कि फ्लैट्स पे भी नहीं जाते ये, और आमतौर पे प्रेफर करते हैं घर पे। और घर की प्रेफरेंस होती है कि जिनमें प्राइवेसी इश्यूज होते हैं कि आपके घर के सामने कमर्शियल हो, रश होता है, डेफिनेटली लोग प्रेफर नहीं करते कि जैसे मेरा घर मरी रोड पे है तो मैं प्रेफर नहीं करूँगा कि वहाँ रहना, क्योंकि वहाँ पे ऑटोमेटिकली हर वक्त एक शोर शराबा और वो चीज़ें। और सिर्फ एक पाकिस्तान में एक बेल्ट ऐसी है हमारी जो हाई राइज कमर्शियल्स या जिस तरह इन तरह की चीज़ों से उनको फ़र्क नहीं पड़ता या उनको ज़्यादा इस चीज़ के वो केयर नहीं करते, वो है हमारी कराची की बेल्ट, क्योंकि वहाँ पे घरों से ज़्यादा कल्चर जो है अपार्टमेंट्स का है। वो ऑलरेडी हाई राइज में रह रहे हैं और उनको ऑलरेडी एक फ्लोर पे पच्चीस पच्चीस तीस तीस पचास पचास सौ सौ फैमिलीज रहने की ऑलरेडी उनको एक आदत है, उन्होंने एक सिस्टम देखा हुआ है, तो उनके लिए ज़्यादा ऐसा कौन नहीं होता हाई राइज का पॉइंट। वैसे आमतौर पर मेरे लिए या मैं जो क्लाइंट्स को फेस कर रहा हूँ पंजाब, के पी के एंड बलूचिस्तान से, इन लोगों के लिए बहुत बड़ा कौन होता है, वो कमर्शियल के सामने नहीं प्रेफर करते। ओवरसीज़ वन में ऐसी कोई कमर्शियल की बात नहीं है, क्योंकि ओवरसीज़ वन में जो कमर्शियल्स हैं एक्सेप्ट सी ब्लॉक, क्योंकि सी ब्लॉक में रोड के इस तरफ कमर्शियल है, यानी आर वन रोड के लेफ्ट साइड पे मस्जिद के सामने कमर्शियल है, तो सी वन की जो पहली सी ब्लॉक की जो पहली फ्यू स्ट्रीट्स हैं वो उससे मुतासिर होंगी, बाकी नहीं। और बैक साइड पे भी उससे कमर्शियल है, यानी हाई राइज अपार्टमेंट्स हैं, तो वहाँ से भी थोड़ी सी प्राइवेसी इशू होगा। बाकी ए ब्लॉक रोड के इस तरफ commercial sales gallery hardy ground plus five या ग्राउंड प्लस एट बनेगी, medical complex ground plus five या ग्राउंड प्लस एट बनेगा, जो रोड की दूसरी तरफ है, आर वन रोड की दूसरी तरफ, यानी प्लॉट्स के दरमियान में एक सौ अस्सी फुट रोड का गैप आ जाएगा, इस तरफ रेजिडेंशियल, उस तरफ कमर्शियल। तो कमर्शियल ज़्यादा हाई राइज नहीं होंगे तो इतना ज़्यादा उन पर इस चीज़ का इंपैक्ट नहीं आएगा। So viewers, this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।